करनाटक के आई टी बीटी मंत्री सी एन अश्वर नारायन और कॉंग्रेस के बैंगलोर क्रामीन सैंसर डी के सुरेश सोमवार को रामनगर में कारकरम के दोरान मंच पर आमने सामने आ गए यह घटना तब हुई जब मुख्य मंत्री बस्व राज बोमई भी मंच पर थे मतादिया कारकरम सरकार द्वारा डाबी आर अमबेदिकर और बैंगलोरो के संस्थापक कमपे गोडा की प्रतिमाओं का अनावरन करने के लिए आयोजित किया गया था मुख्य मंत्री के रूप में यह बोमई की पहली रामनगर यात्रा थी दोनों में जगड़े की वीडियो सामने भी आई जिसमें जब सुरेस ने नारायन के आकरमक भाशन पर आपती जताई तो चीजे नियंतरन से बहर हो गई सुरक्षा कर्मियों के बीच बचाव करने पर कॉंगरेस सांसद ने नारायन पर आकरमक रुख अपनाया सुरेश के साथ कॉंग्रेस के बैंगलोर ग्रामीन MLC S. रवी भी शामिल हो गए जिन्होंने नारायन को बोलने से रोकने के लिए माईक फेकनी की भी कोशिश की है इसके बाद करना टक से कॉंग्रेस के एक मात्र लोक सभा सांसत शुरेश विरोध में मंच पर बैठ गए वही बता दें कि दोनों में काफी जड़ब भी देखने को मिला जिसके बाद वहां के लोगों ने और प्रशाशन ने रोकने की काफी मशक्कत की आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखे बाकियों और खबरों के लिए जुड़ रही है एस पी एन नाइन न्यूस के साथ